जी हाँ दोस्तों, वर्ल्ड की सबसे high profile T twenty cricket league Indian Premier League का अगले सीजन यानी ipl 2022 शुरू होने में तो अभी काफ़ी समय बचा है, लेकिन फिर भी फैंस के बीच एक्साइटमेंट सिर्फ मेगा ऑक्शन को लेकर ही बहुत ज़्यादा देखने को मिल रही है। जहां इसका जादू पिछले आईपीएल में हमने देखा किस तरीके से फैंस के सिर चढ़ के बोल रहा था, तो वो कह सकते हैं जादू अभी भी सर पर है। और कहीं ना कहीं आईपीएल 2022 सबसे बड़ा टूर्नामेंट होने वाला है साल 2022 का। आपको बता दें आईपीएल के अगले सीजन में मेगा, मेगा ऑक्शन होने जा रहा है। इस मेगा ऑक्शन से पहले आज यानी कि आखिरी डेट आज है 30 नवंबर की, जहां पर सभी फ्रेंचाइजीज को अपने रिटेन खिलाड़ियों की लिस्ट सौंपनी होगी। रिटेन खिलाड़ियों की डेडलाइन को देखते हुए सभी टीमों को रिटेन खिलाड़ी चुन लिए कहीं ना कहीं गए होंगे। अब उनके यहां पर नाम सामने आए तो नहीं है, लेकिन हाँ जो प्रोबेबल बताया जा रहा है वो जानकारी आपको देंगे। और जो मेन लिस्ट आएगी वो दोस्तों वो ठीक साढ़े नौ बजे आएगी, लेकिन आपको हम यहाँ पर बताने की कोशिश करते हैं कि आखिर कौन सी फ्रेंचाइजी ने किस खिलाड़ी पर रिटेन दाव लगाया होगा। तो जाने आपको बता दें, सबसे पहले बात करते हैं csk की और जो दो नई टीमें जुड़ी हैं अहमदाबाद और लखनऊ, वो भी तीन-तीन खिलाड़ी रिटेन कर सकती है, लेकिन अभी यहाँ पर नाम सामने नहीं आए। पहले ये आठों टीमें यानी कि अपनी जो आठों फ्रेंचाइजी है ये अपने चार खिलाड़ी चूज कर ले, उसके बाद जो खिलाड़ी बचेंगे फिर वो फ्रेंचाइजीज बची हुई दोनों उनमें से कोई भी तीन-तीन खिलाड़ी छांट सकती है। csk की बात करें दोस्तों तो ये आईपीएल 2021 की विजेता है, चार बार चैंपियन है, जहां पर चार खिलाड़ियों के नाम बताएं तो महेंद्र सिंह धोनी का नाम सामने आ रहा है जो csk ने पहले ही खुलासा कर दिया था। ऋतुराज गायकवाड़ जो ऑरेंज कैप होल्डर थे 2021 के, वहीं रविंद्र जडेजा का नाम दोस्तों सामने आ रहा है। अब वहीं चौथे नाम की बात की जाए तो मोइन अली का नाम सबसे आगे चल रहा है विदेशी खिलाड़ी के रूप में, और सैम करन भी लिस्ट में है। अगर मोइन अली आते हैं तो सोने पर सुहागा वाली बात होगी। वहीं दिल्ली कैपिटल्स की बात करें तो दिल्ली कैपिटल्स की टीम से भी पिछले ही दिनों खबर मिली थी कि उन्होंने चार खिलाड़ी को रिटेन करने का मन बना लिया है, यानी कि चार खिलाड़ी वो करेंगे, जिसमें ऋषभ पंत, अक्षर पटेल, पृथ्वी शॉ और ऑनरिक नॉर्तियाज हो सकते हैं। ये खबर दिल्ली कैपिटल्स के खेमे से आई है। वहीं मुंबई की बात करें तो दोस्तों उनके चार खिलाड़ी कहीं ना कहीं देखा जाए काफ़ी कुछ हलचल चल रही है, क्योंकि सूर्य कुमार, ईशान, इन सब पर भी नाम काफ़ी ज़्यादा यहाँ पर आलोचनाओं में है। अब मुंबई इंडियंस के द्वारा रोहित शर्मा और जसप्रीत बुमराह का रिटेन किया जाना पूरी तरीके से निश्चित है। वहीं तीसरे नाम के लिए कीरन पोलार्ड का नाम आगे चल रहा है, तो वहीं चौथे नाम के लिए सूर्य कुमार यादव का, ईशान किशन की जगह सूर्य कुमार यादव पर दाव लगाने की कोशिश करेगी मुंबई इंडियंस की टीम। कोलकाता नाइट राइडर की बात करें दोस्तों तो कोलकाता नाइट राइडर अपने कई बड़े नामों को मौका देने के पक्ष में नहीं दिख रहा है। कई बड़े नाम जिसमें दोस्तों इयोन मॉर्गन से लेकर पैट कमिंस दिख रहे हैं। अब माना जा रहा है कि क्या टीम युवा खिलाड़ी वेंकटेश अय्यर पर तो दाव लगाएगी, वरुण चक्रवर्ती को किसी हाल में नहीं छोड़ना चाहती है। इसके अलावा दोस्तों पैट कमिंस और सुनील नारायण को बरकरार रखा जा सकता है, लेकिन ब्रैंडन मैकलम ने दोस्तों शुभमन गिल को लेकर एक कैप्टनसी का यहाँ पर बड़ी भूमिका सौंपने को कुछ बात कही थी, तो हो सकता है दोस्तों यहाँ पर कि शुभमन गिल की एंट्री हमें देखने को मिले वरुण चक्रवर्ती की जगह। अगर ऐसा होता है तो शुभमन गिल हमें kkr के कैप्टन के रूप में भी दिखाई दे सकते हैं इयन मॉर्गन की जगह। पंजाब किंग्स की बात करें दोस्तों तो किंग्स लैंड पंजाब जो के राहुल को बरकरार रखना चाहते थे, लेकिन इसके लिए माना जा रहा है कि राहुल तैयार नहीं है, वो अहमदाबाद या फिर लखनऊ फ्रेंचाइजी से जुड़ने का कहीं ना कहीं मन बना रहे हैं। इसके अलावा पंजाब किंग्स किस खिलाड़ी के बारे में सोचती है ये बताना काफ़ी मुश्किल है दोस्तों। सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट के राहुल होने वाला है उनके नज़रिए से, बाकी उनकी टीम में मोहम्मद शमी जैसा तेज गेंदबाज भी है, तो इनको लेकर काफ़ी ज़्यादा यहाँ पर हलचल मची हुई है। rcb की बात करें तो टीम विराट को और ग्लेन मैक्सवेल को किसी भी हाल में रिटेन करेगी। इन दो खिलाड़ियों का नाम तो तय है, वहीं तीसरे नाम पर युजवेंद्र चहल और चौथा नाम हर्षल पटेल हो सकता है। अब चहल का दोस्तों यहाँ पर थोड़ा बहुत रकम को लेकर थोड़ी बहुत यहाँ पर बातें सामने आ रही हैं, तो हो सकता है कि देवदत्त पडिक्कल आगे चहल से नजर आए, लेकिन तीन बल्लेबाज को रिटेन करना rcb के लिए शायद थोड़ी दिक्कत दे सकता है। हैदराबाद की बात करें तो टीम के पास रिटेन करने के लिए कई अच्छे खिलाड़ियों की फौज तो है, लेकिन वो Kane Williamson और राशिद खान को उनको बरकरार रखना चाहेगी। बाकी के दो नामों को बताना यहाँ काफ़ी कठिन होगा, लेकिन इस बार उमरान मलिक ने अच्छी गेंदबाजी की थी, टी नटराजन भी इन्हीं की स्क्वाड का हिस्सा है, तो वो नाम भी हो सकते हैं। राजस्थान रॉयल्स की बात करें तो आईपीएल के पहले सीजन की चैंपियन टीम राजस्थान रॉयल्स ने संजू सैमसन को रिटेन करने का पूरा मन बना लिया है। तो वहीं बाकी के खिलाड़ी में जॉस बटलर, जोफ्रा आर्चर हो सकते हैं, तो चौथे नाम पर मत्था पच्ची, क्योंकि राहुल तेवतिया इनकी टीम में ही है दोस्तों, और देखा जाए जयदेव उनादकट जैसे कई खिलाड़ी हैं, लेकिन यहाँ मत्था पच्ची होना तय है। देखते हैं दोस्तों चौथा नाम क्या हो सकता है, क्या यशस्वी जायसवाल को रिटेन करेगी राजस्थान की टीम या नहीं। बाकी बची दो टीमों पर दोस्तों काफ़ी सस्पेंस है, क्योंकि जब ये टीमें रिटेन करेंगी तो देखते हैं कि बाकी दो बची टीमें किन तीन खिलाड़ियों को चूज करती नजर आएगी, किन पर बड़ा दाव लगाएगी। मेगा ऑक्शन से जुड़ी सारी जानकारी आपको हमारे चैनल पर मिलेगी। Next9sports की रिपोर्ट।